तो आप लोग, मैं शैलेश कुमार यादव आपका स्वागत कर रहा हूं थर्मोडायनेमिक्स डीपीपी नंबर तीन। तो पहला और दूसरा जो डीपीपी था उसके अंदर हम लोगों ने मैक्सवेल के इक्वेशन और रिलेशन से रिलेटेड सवाल किए थे। आज वाला जो डीपीपी है, थर्ड नंबर के डीपीपी के अंदर जो है सवाल आपको देखने को मिलेगा साइक्लिक रूल से रिलेटेड कुछ, जो आपके अल्फा बीटा गामा जो थर्मल एक्सपेंशन कोफिशिएंट, आपकी कंप्रेसिबिलिटी, इन सब चीज़ों से रिलेटेड जो कोफिशिएंट वाले सवाल हैं वो कंबाइन है। इसके बाद में हम लोग आगे जब बढ़ेंगे डीपीपी नंबर चार या पाँच में, तो चार नंबर में हम आपको स्टेट फंक्शन, पाथ फंक्शन से रिलेटेड सवाल करवा देंगे। कुछ आपको एक्सटेंसिव और इंटेंसिव प्रॉपर्टीज़ को कैसे आप देखते हो उसके बारे में दे दे दूंगा कुछ दो चार दस सवाल जो भी मिल जाएंगे। धीरे धीरे आगे हम लोग बढ़ेंगे, फिर heat capacity, heat capacity cover करने के बाद में हम लोग वर्क डन पे पहुंचेंगे और वर्क डन कर लेंगे तो जूल थॉम्सन के जो दो चार छः सवाल आए हुए हैं इधर उधर के उसको कवर करेंगे, तो आपके first law of the thermodynamics complete होगा। तो अभी हम लोग कहाँ पे हैं, एकदम स्टार्टिंग दौर पे हैं, तो धीरे धीरे ऐसे ही सिलेबस को लेकर चलेंगे। मतलब डीपीपी जो मैं बना रहा हूँ आपके अकॉर्डिंग सिलेबस के हिसाब से आगे बढ़ता रहेगा ये, ठीक है भाई। तो थर्मोडायनेमिक्स में हम लोग साइक्लिक रूल का ये पहला सवाल है उसके भी पे काम करेंगे और मैं ये समझ के चल रहा हूँ कि आप लोगों ने पढ़ा हुआ है, ठीक, तब आपको मजा आएगा करने में और मुझे भी मजा आएगा, क्योंकि बहुत सारी चीजें ऐसी होंगी मैं जो डायरेक्ट लिखूंगा तो आपको समझ में आना चाहिए कि सर ने कहाँ से उठाया इसको। कह रहा है कि अकॉर्डिंग टू साइक्लिक रूल, कह रहा है कि इसकी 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 वैल्यू इक्वल टू, तो जो साइक्लिक रूल होता है वो कुछ इस तरीके से अगर आप लोग देखोगे तो ऐसे आप लिख सकते हो P V और T, ये वेरिएबल्स आपस में क्या होते हैं, डिपेंडेंट होते हैं। देखो यहाँ पे डेल P लिखने का तरीका, डेल P लो अपॉन में डेल V और सामने वाले को अगले वाले को कांस्टेंट कर दो डेल T, फिर V को पकड़ो डेल V और ये डिवाइड बाई में चला जाएगा और उसके आगे वाला कांस्टेंट P। फिर अब P की बारी आ गई तो यहाँ पे पकड़िए क्या है, P divide by del, नहीं T की बारी है ना, T की del T divide by del P और कांस्टेंट वॉल्यूम। ये अगर आपको माइनस वन दे दिया ये वैल्यू तो आप ये समझ लीजिए कि ये आपका साइक्लिक रूल है, फॉलो कर रहा है यहाँ पे is equal to minus one. तो माइनस वन का मतलब क्या हुआ, निगेटिव वैल्यू आएगी, निगेटिव वैल्यू। तो कहता है कि फॉर आइडियल गैस, या फिर कह देता है इस गैस को आप साइक्लिक रूल पे सेट करो, क्या सेट हो जा रहा है, तो आप देखोगे कि ये वाली वैल्यू, ये वाली वैल्यू, ये वाली वैल्यू उस पर्टिकुलर गैस इक्वेशन के लिए निकालोगे और पुटअप कर दोगे। अगर काट पीट के माइनस वन आ गया तो आप कह देते हो कि हाँ वो फॉलो करती है, ठीक है भाई। तो इस तरीके के सवाल होते हैं। तो पहला तो आपका ये नेगेटिव यहीं से आपका हो गया क्लियर, ठीक। तो आगे बढ़ते हैं।
ऐसे सवाल को लेके आगे बढ़ते हैं। देखिए द वैल्यू ऑफ अल्फा बटा beta, alpha by B for ये गैस दे रखा है इस पर्टिकुलर गैस के लिए। तो अल्फा और बीटा के बारे में आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि क्या है ये थर्मल एक्सपेंशन कोफिशिएंट और आपका थर्मल कंप्रेसिबिलिटी कोफिशिएंट या फैक्टर। ठीक, तो अल्फा जो हमारा होता है, कोई बताएगा क्या होता है? रिलेटिव चेंज इन वॉल्यूम। देखो relative change in volume, relative का मतलब क्या होता है, जैसे हमारा चेंज वॉल्यूम के अंदर डेल we हुआ और हम टोटल we से क्या कर दिए, डिवाइड कर दिए, तो ये डेल we हमारा क्या है, चेंज इन वॉल्यूम है, लेकिन ये हमारा क्या है, रिलेटिव चेंज इन वॉल्यूम है भाई। ठीक है, तो relative change in volume with respect to आपका क्या है, temperature at constant P. P constant का मतलब आइसोबारिक प्रोसेस। तो ये वाला जो चीज है आपका, ये क्या है, थर्मल एक्सपेंसिविटी या एक्सपेंशन कोफिशिएंट। ठीक है, एक्सपेंशन है, यहाँ पे प्लस दिखा दिया हमने। बीटा के लिए जब हम कंप्रेस करेंगे तो जब बीटा की बात आएगी तो कंप्रेस करेंगे तो यहाँ पे माइनस के साइन ले लेंगे, तो रिलेटिव चेंज इन वॉल्यूम ही रहेगा उसमें भी, लेकिन नेगेटिव साइन के साथ में डेल we. और ये P को अंदर कर दीजिए, T को बाहर कर दीजिए। अगर कभी आपको ध्यान न रहे तो आप ऐसे कर सकते हो। ये आपका हो गया क्या, बीटा। ठीक है भाई, ये आपका बीटा हो गया। तो अब आप ध्यान से देखिएगा, ध्यान से देखिए कि alpha divide by beta, alpha divide by beta की बात कर रहा है, तो मैं अल्फा बाई बीटा करूंगा तो ये वाली जो वैल्यू है, ये वाली जो वैल्यू है अगर फाइंड आउट हो गई इस पर्टिकुलर रिएक्शंस के लिए तो आराम से निकल जाएगा, है ना। तो मैं अल्फा बाई बीटा के लिए पहले अल्फा की वैल्यू ये वाली निकालता हूँ। देखो थोड़ा सा लंबा आपका जाएगा, आप वीडियो बढ़ा के स्कीप करके देखिएगा, मैं पूरा कराऊंगा। ठीक है, मैं उनके लिए पूरा कराऊंगा जिनको नहीं समझ में आता है, बाकी जिनको समझ में आता है वो वीडियो बढ़ा लेंगे, उनके लिए कोई बाउंडेशन नहीं है। यही इक्वेशन है। अब देखिए डेल we upon में del T at constant P, ये वाली वैल्यू मैं निकालूं अल्फा के लिए, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, पहले मैं इसको ऐसे कर दूं, P V minus P N B is equal to N R T. V है ना, वी को फंक्शन के फॉर्म में मैं ले आऊंगा, तो मैं फंक्शन के लिए ले आ रहा हूं मैं यहाँ तो P V is equal to क्या हो जाएगा, N R T plus P N B. V is equal to क्या हो जाएगा, पी से डिवाइड कर दीजिए तो N R T divide by P plus P से डिवाइड कर दिया तो एन और बी, ये हुआ भाई।
V के फॉर्म में ये हुआ, V के फॉर्म में ना वॉल्यूम। अब इसको इसमें उठा के रख दें, उठा के रख दें डेल अपॉन में डेल टी वी के जगह पे। अब देखो एन भी क्या है कांस्टेंट और बी भी क्या कांस्टेंट, तो कांस्टेंट तो अपने आप ही जीरो हो जाना है, तो उसको छोड़ देते हैं। यहाँ पे क्या है N R T by P, यही होगा। और ओवरऑल कांस्टेंट क्या है, देखो यहाँ पे पी ओवरऑल कांस्टेंट, तो ओवरऑल कांस्टेंट मैंने क्या कर दिया, पी कर दिया। ठीक है भाई, जो पी कांस्टेंट है तो पी कांस्टेंट है तो बाहर आ जाएगा, पी बाहर, एन कांस्टेंट आर कांस्टेंट, तो एन आर बाई पी बाहर आ गया, एन आर बाई पी बाहर आ गया, और बचा क्या डेल अपॉन में डेल टी और टी, ये क्या हो जाएगा वन। तो इसकी वैल्यू आपको क्या मिल गई भाई, N R by P, N R by P मिल गई। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, यहाँ पे लिख देता हूँ alpha, alpha is equal to one by V, और इसकी वैल्यू आपने क्या निकाला है, एन आर बाई पी। ठीक भाई, थोड़ा सा लंबा जाएगा वीडियो, बेफिक्र होके देखते रहिएगा, भगाना होगा वीडियो भगा दीजिएगा, आपके ऊपर है, मर्जी आपकी, मैं पूरा सॉल्व कराऊंगा। बीटा के लिए आते हैं, बीटा के लिए यही वाला फंक्शन है, लेकिन अब यहाँ पे टेम्परेचर हमारा क्या हो गया, कांस्टेंट हो गया है। तो टेम्परेचर कांस्टेंट हो गया तो मैं इस जगह पे क्या कर दूं, इसको टेम्परेचर कांस्टेंट कर देता हूं, टेम्परेचर कांस्टेंट कर देता हूं, और अंदर क्या है प्रेशर, अंदर प्रेशर लिख देता हूं, प्रेशर। ठीक है भाई, अंदर प्रेशर कर दिया, बाहर टेम्परेचर कांस्टेंट कर दिया। ठीक है, यही तो है, वी फंक्शन था तो वी फंक्शन वाला ही रखा हूं मैं। तो देखो टी कांस्टेंट है तो कांस्टेंट होता है तो बाहर चला जाता है, आर कांस्टेंट एन कांस्टेंट, तो एन आर टी तो बाहर आ गया मेरे भाई, एन आर टी क्या हो गया बाहर आ गया, और अंदर क्या बचा हमारा ये डेल पी अपॉन में वन बाई पी, यही बचा है ना। इसको क्या लिख सकते हो, इस चीज को ऐसे लिख सकते हो ना, डेल अपॉन में डेल पी, पी पे माइनस वन इनवर्स, ऐसे। आपको पता है ना ये क्या होगा, माइनस वन अपॉन में पी स्क्वायर। बोलू कैसे, ये कैसे हो गया माइनस वन अपॉन में पी स्क्वायर, बता दूं क्या, थोड़ी सी मैथ है, थोड़ी सी मैथ है। अगर डेल एक्स एन एक्स है यहाँ पे डी एक्स, तो आप लिखते हो क्या एन एक्स पे एन माइनस वन, ये आपका डिफरेंशियल वाला फॉर्म होता है। तो इस जगह देखो एन की वैल्यू क्या है, माइनस वन है ना, तो आपने यहाँ पे क्या कर दिया माइनस वन, और एक्स के जगह पे पी आप रख दो और माइनस वन माइनस वन, तो क्या हो गया मेरे भाई माइनस वन पी पे माइनस टू, तो इसको क्या लिख सकते हो minus one by P square ही तो लिख सकते हो ना। इतनी देखो मैथ आनी चाहिए आपको, आप थर्मोडायनेमिक्स पढ़ रहे हो, अगर इतनी मैथ नहीं आ रही है तो आप गड़बड़ है, आप जाके लेक्चर पढ़कर आना फिर इसको देखना, ठीक है। एक मिनट, अब दिख रहा होगा, अब दिख रहा है। तो ये वाला फॉर्मूला मैंने यूज किया, ये वाला, ठीक। कैलकुलेशन आप लोगों ने पढ़ा होगा। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, माइनस वन अपॉन में पी स्क्वायर, तो minus N R T upon में पी स्क्वायर ओवरऑल वैल्यू आ गई, minus N R T upon में पी स्क्वायर ओवरऑल इसकी वैल्यू आ गई। और आगे क्या लगा हुआ है, माइनस वन बाई we लगा हुआ है, तो इसका मतलब ये है कि बीटा की जो वैल्यू आ जाएगी one by V, one by V N R T upon में पी स्क्वायर, इसका माइनस और ये ऑलरेडी माइनस मैंने इसको प्लस कर दिया है, ठीक है। तो इतनी कहानी हो गई है। अब बाकी की चीज़ें मैं मिटा देता हूँ, बाकी की चीज़ें मैं मिटा देता हूँ। अब तो मुझे डिवाइड ही तो करना है, बाकी तो हो गया, मान मैंने ले आया वैल्यू, ये वैल्यू आपको भी लाना पड़ेगा भाई। थर्मोडायनेमिक्स इसीलिए आपको पेपर में थोड़ा सा डिफिकल्ट लगता है क्योंकि समय आपको कम मिलता है, है ना। तो देखिए इस जगह पे अगर मैं इस हिसाब से चलूँगा तो अल्फा बाई बीटा कर दिया तो one by V, one by V cancel out हो गया, राइट। तो देखिए क्या हुआ, alpha by beta is equal to हमारे पास में क्या है, एन आर बाई पी, और ये क्या है पी स्क्वायर, तो मैंने P square divide by N R T कर दिया, एन आर टी कर दिया, ठीक है भाई। और क्या हो सकता है यहाँ पे, एन आर टी के जगह पे ये वाली चीज़ लिखें, एन आर टी के जगह पे ये वाली चीज़ लिख सकते हैं, ये जो एन आर टी है इसके जगह पे ये वाली चीज़ रख सकते हैं, रखिए एक बार देख लें। रीअरेंज ही करना है, बाकी रह गया है, अब बाकी और कुछ करना नहीं है। पी जहाँ एन आर टी है वहाँ पे मैंने क्या कर दिया, ये पी स्क्वायर करके लिख देता हूँ, वी माइनस एन बी। बोलो यार ये बात समझ में आई, क्या किया, इसको मैंने इससे रिप्लेस मार दिया, एक पी ऑलरेडी था, दूसरा पी आया तो पी स्क्वायर कर दिया इसको, तो ये पी स्क्वायर से पी स्क्वायर को क्या कर दिया, गायब कर दिया, तो क्या बचा ऊपर, N R divide by V minus N B, ठीक है, N R divide by V minus N B, तो N R divide by V minus N B, ये देखो ऑप्शन आपका सी हो गया। बात समझ में आ गई? अरे समझ में आई कि नहीं समझ में आई? तो ये थोड़े से समय तो लेंगे आपका, लेकिन यहाँ समय लग रहा है, आप कॉपी पे जितना प्रैक्टिस करोगे उतना आपके लिए बेहतर होगा, ठीक है भाई। चलिए आगे चलते हैं, थर्ड नंबर पे आते हैं। कह रहा है कि the value of isothermal compressibility factor at critical point. Critical point का मतलब क्या हो गया, यहाँ पे आपको ये देखना पड़ेगा। क्रिटिकल पॉइंट का मतलब ये हो गया, critical point del V del P is equal to zero. At critical point पे ये जीरो होता है, ये स्लोप है भाई एट क्रिटिकल पॉइंट।
ये आपको मालूम होना चाहिए। ये स्लोप है। फर्स्ट डेरिवेटिव मान लीजिए हमारा क्या है, P और V हमारा एक कर्व है, P और V एक कर्व है, तो x axis और y axis पे जो हमारा डेल y upon में डेल x, ये हमारा स्लोप होता है भाई, मैक्सिमा होता है। ये हमारा क्या होता है, मैक्सिमा, ये मैक्सिमा, उसी को मैक्सिमा पे ही हम लोग उसको क्रिटिकल पॉइंट बोलेंगे। उसके बाद में वो क्या होता है, लिक्विफाई होना शुरू हो जाता है। तो मैक्सिमा को आप स्लोप कह सकते हो यहाँ पे, और डेल वाई अपॉन में डेल एक्स आपका क्या है, स्लोप है। तो वाई कोऑर्डिनेट और एक्स कोऑर्डिनेट का डेरिवेटिव, वही बात हमने किया है यहाँ पे कि डेल पी अपॉन में del V is equal to zero मैंने कर दिया है। और कह रहा है आइसोथर्मल कंप्रेसिबिलिटी, मतलब बीटा की बात कर रहा है भाई यहाँ पे। बीटा, बीटा क्या होगा, देखिए यहाँ पे एक बार ध्यान से, बीटा क्या है, बीटा इज इक्वल टू आपने देखा minus one by V del V upon में डेल पी कांस्टेंट टी, ये था, ये था, है ना। तो ये del P by del V बराबर जीरो आ रहा है, और यहाँ पे जस्ट इसका उल्टा है, जस्ट इसका उल्टा है, तो जीरो का उल्टा मतलब एक बटा जीरो, मतलब मैं यहाँ पे क्या कह सकता हूँ, minus one by V into zero लिख सकता हूँ। ऐसे उलट के नीचे जीरो लिख दिया तो नीचे जीरो मतलब किसी भी संख्या के नीचे अगर जीरो मैं करूंगा तो वैल्यू क्या दे देगा, इनफाइनाइट दे देगा आपको, तो वैल्यू इनफाइनाइट आ जाएगी आपकी। ठीक है भाई, ये बात समझ में आई। जीरो नीचे कैसे लिख दिया, अगर ये वाली बात अगर del P by del V बराबर जीरो लिखता, यहाँ पे del P by del V होता तो गुणा में जीरो लिखता, यहाँ पे उल्टा है तो इसलिए मैंने डिवाइड में जीरो कर दिया है, तो वन बाई जीरो इनफाइनाइट। ठीक, तो ये बात आपको समझ में आ गई। तीन सवाल आपके हो गए। चलिए भाई आगे चलते हैं, तीन नंबर से अब चौथे नंबर पे चलते हैं, और इस तरीके के सवाल काफी पूछे जाते हैं आपसे। कह रहा है कि for one mole of an ideal gas, ideal gas के लिए इसकी, इसकी और इसकी वैल्यू आपको क्या करनी है, फाइंड आउट करनी है और गुणा कर देना है। तो आइडियल गैस के लिए इसकी वैल्यू आप लोगों को कैलकुलेट करनी पड़ेगी। तो चलिए देखा जाए एक बार, वन मोल, वन मोल का मतलब क्या हो गया कि एन बराबर आपने क्या कर दिया, वन मोल कर दिया। तो जल्दी जल्दी निकालते हैं, P V is equal to R T, पहला वाला ये निकालते हैं, फिर ये निकालते हैं, फिर ये निकालते हैं। P V equal to R T, ये पहला हमारा क्या है, डेल पी अपॉन में del T at constant volume. मैं जल्दी निपटाऊंगा इसको। पी हमारा फंक्शन है, पी हमारा फंक्शन है तो पी के फॉर्म में मैं इसको कन्वर्ट कर दूं तो पी बराबर क्या हो जाएगा, आर टी बाई वॉल्यूम हो जाएगा, आर टी बाई वॉल्यूम। तो मैं जहां पे पी है वहां पे क्या लिख दूं, डेल अपॉन में डेल टी और पी की जगह पे लिख दूं आर टी बाई वॉल्यूम कर दूं, और बाहर क्या है, कांस्टेंट वॉल्यूम। तो आर भी कांस्टेंट वॉल्यूम भी कांस्टेंट, तो आर बाई we हमारा क्या हो जाएगा, बाहर आ जाएगा, और ये क्या हो जाएगा, del T by del T, ये आ जाएगा वन, तो बराबर क्या आ जाएगा, आर बाई we.
तो पहले वाले का जो वैल्यू आई है, पहले वाले की वैल्यू आपको क्या मिल गई है, आर बाई वी मिल गई। ठीक है भाई, आर बाई वी पहले वाले के लिए मिल गई। अब हम लोग दूसरे वाले को फट से निकाल दे। यहाँ पे वॉल्यूम के टर्म में बात की गई है, वॉल्यूम के टर्म में। दूसरा हमारा क्या है, वॉल्यूम के टर्म में। फटाफट इसको करिए, और आपको थर्मोडायनेमिक्स इसीलिए आपका समय लेता है, ये ऐसा नहीं है कि कोई भी उड़ा के कर देगा। प्रैक्टिस आप जितना कर लोगे उतना बेहतर रहेगा। तो वॉल्यूम के टर्म में V is equal to क्या हो जाएगा, आर टी बाई पी, और क्या है डेल अपॉन में डेल टी, और वॉल्यूम हमारा एज ए फंक्शन है तो आर टी बाई पी, और ओवरऑल कांस्टेंट हमारा क्या है, प्रेशर पी। तो जो कांस्टेंट है वो बाहर आ जाता है, आर भी कांस्टेंट है पी भी कांस्टेंट, तो आर बाई पी हमने क्या कर दिया, बाहर कर दिया, और अंदर क्या बच गया हमारा, वही डेल अपॉन में डेल टी और टी बच गया। तो ये गया, तो हमारे पास में क्या आ गया, आर बाई पी। इसका दूसरे वाले की जो वैल्यू आई है इसकी आर बाई पी आई हुई है भाई, आर बाई पी इसकी, आर बाई वी इसकी। थर्ड वाला देखिए, थर्ड वाले में भी वी का ही फंक्शन है, तो वी वाला फंक्शन तो ये हमारे पास है ही, वी का फंक्शन दे रखा, बस वहां पे ये P और T अलग अलग कर दिया गया, तो यहाँ पे अलग कर देते हैं, यहाँ पे यहाँ पे इतना ही चेंज किया हुआ है। तो मेरे भाई इसको हम लोग कर देते हैं डेल पी और यहाँ पे T, ठीक है। तो देखो अब T कांस्टेंट आर कांस्टेंट, तो आर टी तो मैंने कर दिया क्या बाहर, और अंदर क्या बचा डेल अपॉन में डेल पी और पी इनवर्स बच गया। ये वन बाई पी को मैं ये लिख सकता हूँ। और इसका अभी अभी आपने क्या देखा था, इसका अभी आपने क्या देखा था, minus one by P square आया हुआ था, है ना। इसका अभी तो देखा था माइनस, ये क्या गिवन था आपको पिछले सवाल में, minus one by P square, है ना। तो यहाँ पे इसकी जो वैल्यू आपने देखी है, इसकी वैल्यू आपने क्या निकाली है, माइनस का R T by P square. ठीक है भाई, इतनी बात समझ में आ गई आपको। तो मान को रख दीजिए, गुणा गणित कर दीजिए, देखिए क्या देता है। बहुत झाम होता है इसीलिए थर्मोडायनेमिक्स में। तो इसकी वैल्यू है R by V R by P गुणे R T by P square, और माइनस में आगे लगा दूं, माइनस और आगे लगा दिया, ये वाला माइनस आगे लगा दिया, काट दीजिए, देखिए क्या कट रहा है यहाँ पे। यहाँ पे देखिए P और V है ना, P और V, PV को मैं RT लिख सकता हूँ क्या, माइनस आर स्क्वायर into R T, यहाँ पे पी और वी को मैं क्या लिख दूं, आर टी पी स्क्वायर, और आर टी से आर टी कैंसिल आउट हो गया, क्या बच गया, माइनस आर स्क्वायर अपॉन में पी स्क्वायर। बोलो यार, minus R square upon P square है कोई ऑप्शन? ये देखिए बी ऑप्शन आपका दिख रहा है। तो इसकी वैल्यू, इसकी वैल्यू, इसकी वैल्यू आप लोग अपने थर्मोडायनेमिक्स के फर्स्ट पेज पे ही ये लिख लीजिएगा, आइडियल गैसेस के लिए निकाल लीजिएगा, क्योंकि बार बार आप कितनी बार करोगे, है ना, लिख लीजिएगा इस चीज को। तो ये आपका हो गया चार नंबर का सवाल हो गया, ऐसे ही आपको देना पड़ेगा। देखो फॉर एन आइडियल गैस यही वाली चीज थी, तो माइनस वन ही आया था साइक्लिक रूल के लिए। पी टी वी, देखो वॉल्यूम, प्रेशर और टेम्परेचर, ये वाला देखोगे तो इसके लिए वैल्यू माइनस वन ही आई थी। अभी आपने पहला सवाल, जस्ट पहला सवाल देखा था, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका सवाल का आंसर बी हो जाएगा। मिलाना है तो मिला लीजिए, मैं डिनाई नहीं करूंगा। पी वी टी, देखिए डेल पी पहले इसको लिया, डिवाइड इससे कर दिया, डेल we और कांस्टेंट टी लगा दिया, और डेल we upon में del T, del V upon में डेल टी, पी लगा दिया, और आगे वाले में डेल टी और del V, del P, del P और वी लगा दिया, is equal to minus one, minus one. तो यही है ना, पी टी वी कहाँ गया, P T V, P V T T, एक मिनट मिला लीजिएगा, T V P T V ऐसे कर दिया है शायद, ये साइक्लिक ऐसे ऐसे जो आपने एरो लगाया है वो ऐसे कर दिया है, यहाँ पे पी, यहाँ पे टी और यहाँ पे वी। ये जरूरी नहीं कि एरो आप ऐसे ही करोगे जैसे मैं किया हूँ। तो आप देखो P T del P upon में del T at constant volume, ठीक है, डेल टी अपॉन में डेल we constant pressure, और डेल we upon में del P, del V del P constant T. देखिए ये मैच कर रहा है क्या, P T V T V P del V del P del T. हाँ देखो ये एरो जो मैं ऐसे घुमाया हूं वो एरो ऐसे घुमा हुआ है, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं, माइनस वन ही आएगा। आप ऐसे एक दूसरे से एक, एक दूसरे से कनेक्ट होना चाहिए, आप ऐसे कनेक्ट करा लो, ऐसे कनेक्ट करा लो, तो यही आएगा। देखो ये वाला जब मैं इधर से घुमाया तो ये मुझे मिल गया था, और जब मैं इधर से घुमाया तो मुझे ये मिल गया था। तो ये बराबर क्या आना चाहिए, माइनस वन आना चाहिए, ठीक है भाई। और चेक करना होगा तो ये वैल्यू, ये वैल्यू, ये वैल्यू आइडियल गैस के लिए पुटअप कर दीजिएगा। चलिए छठे number, work done in the free expansion of an ideal gas is zero. Free expansion में देखो अगर वर्क होगा तो दो चीजें होंगी, एक आपको खींचेगा और आप बढ़ोगे, है ना। जैसे मैं काम कर रहा हूं तो काम इसलिए कर रहा हूं कि मुझे पढ़ाना है, है ना। मेरी एक क्या है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जो मेरी है वो इंटरनल प्रेशर, एक एक्सटर्नल प्रेशर कि मुझे प्रेशर यार के सिलेबस कंप्लीट कराना है, है ना। तो दोनों चीजें हैं इसमें कि इंटरनल और एक्सटर्नल प्रेशर जब तक काम नहीं आएगा, जैसे आप ही हो, अगर आपका एग्जाम ना होता तो आप पढ़ते नहीं पढ़ते, आपका एग्जाम है इसलिए पढ़ रहे हो, तो एक्सटर्नल की जरूरत पड़ेगी वर्क कराने के लिए। तो जब आप एक्सटर्नल और इंटरनल दोनों वर्क करने लगता है, दोनों चलने लगता है, तो आपको क्या होता है, वहां पे वर्क मिलता है। मतलब ये कह सकता हूं मैं कि आपको कोई भी काम करने के लिए एक मोटिवेशन की जरूरत पड़ेगी। अगर आपके जीवन में मोटिवेशन है ही नहीं तो क्या करोगे काम करके। तो यही है बात यहाँ पे कि फ्री एक्सपेंशन। अब तुम्हें ये मालूम हो जाए कि तुम्हारा एग्जाम होना नहीं है, तुम्हें पढ़ना लिखना है ही नहीं, फिर है ना, शांत बैठ जाओगे, फ्री एक्सपेंशन हो जाएगा तुम्हारा वहां पे। तो वही वाली बात हो रही है कि देखो the inter intermolecular force are zero, work done free expansion का मतलब ये नहीं है इस जगह पे, वर्क के टर्म में हम बात कर रहे हैं तो हमें दो चीज चाहिए, एक्सटर्नल प्रेशर और इंटरनल प्रेशर, दो चीजें हमें रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है भाई। तो यहाँ पे there is no friction, external pressure acting on the system is zero, ये होना चाहिए सही मायने में, ठीक है, कि आप खींचना चाहते हो तो उधर से भी कोई खींच रहा हो तो वहां पे आपको काम दिखता हुआ नजर आ जाएगा, और जहां पे कोई आपको रोकने वाला नहीं होगा उस जगह पे क्या होगा, वो फ्री एक्सपेंड करोगे, फ्री मूवमेंट होगा। तो वर्क डन ऐसे केस में क्या हो जाता है, जीरो। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, C. For an ideal gas alpha by beta will be, alpha by beta will be, ideal gas के लिए, आइडियल गैस की बात की जा रही है भाई। अभी देखो आपने अल्फा बराबर क्या देखा था, minus one by volume del V upon में यहाँ पे क्या था, टी, डेल वी अपॉन में टी, यहाँ पे क्या था हमारा पी। एक मिनट बस, एक minute. Alpha is equal to minus one by V del V upon में del T at constant P पे, और बीटा हमारा क्या था, ये जरूर देखा करिए, ये गड़बड़ हो जाता है कभी कभी। One by V relative change in volume with respect to pressure और ए टी। ठीक है भाई, तो देखो मैं तुम्हें एक, आप इसके लिए और इसके लिए वैल्यू जाके निकालना, इसके लिए आइडियल, इसके लिए आइडियल की वैल्यू निकालना, लेकिन ध्यान देना जो मैं बता रहा हूं कि अल्फा के नीचे क्या है, टी है ना, अल्फा के नीचे यहाँ पे देखो टी है और बीटा के नीचे यहाँ पे आपको क्या है, पी। तो अल्फा की वैल्यू आइडियल के लिए वन बाई टी आपको मिल जाएगा। आप चेक करना, निकालना ये वाली वैल्यू, ये वाली वैल्यू फाइंड आउट करना, वन बाई टी ही आएगी। और यहाँ पे नीचे देखिए पी है, तो यहाँ पे बीटा की वैल्यू आपको क्या दिख जाएगी, वन बाई पी दिख जाएगी। तो ये आपको डायरेक्ट ट्रिक मैं बता दे रहा हूँ वहां से, बाकी आपके पास में तो फॉर्मूला है, आप लिख लीजिए ना, आप डे, डेरिवेशन करिए, हो जाएगा वो। तो अल्फा बराबर वन बाई टी, बीटा बराबर वन बाई पी आपका निकल कर आएगा। तो अल्फा बाई बीटा क्या हो जाएगा, अल्फा बाई बीटा हो जाएगा हमारा यहाँ पे one by T into P by one, P by one, तो क्या हो जाएगा P by T, P by T. तो यहाँ पे आपका ऑप्शन हो जाएगा पी बाई टी। तो यहाँ पे जो आपका ये कोफिशिएंट है, ये ध्यान देना, जो डिनोमिनेटर वाली वैल्यू होती है वही आइडियल के लिए आती है। तो ये पूछा भी जाता है कि alpha value for ideal gas, for beta value for ideal gas, तो जो चीज नीचे है वही उठा के चिपका दीजिएगा। लेकिन आइडियल के केस में गैस बदल गई तो कुछ और हो सकता है, क्योंकि इसका मान फिर आ जाएगा अलग अलग ना। मैं आइडियल गैस की बात कर रहा हूँ। तो सात नंबर हो गया आपका, आठ नंबर पे भी चलते हैं। वही देखिए, the value of isothermal compressibility factor beta, और बीटा वाले में नीचे क्या था, पी था, तो वन बाई पी आ जाएगा। देखो पूछा गया सवाल है, तो आपका आंसर आठवें का क्या हो जाएगा, वन बाई पी हो जाएगा, one by P, one by P for N mole है, तो एन मोल है तो एन बाई पी हो जाएगा। अगर इसको कर दीजिएगा, डीपीपी में वन मोल दिया हुआ है, वन मोल किया हुआ है, तो आप वहां पे क्या कर दीजिएगा, वन बाई पी। ठीक है भाई, चलें आगे। देखिए नौ नंबर पे आते हैं, नौ नंबर है, फिर ये दस नंबर है। ये अच्छा सवाल है, ये अच्छा सवाल है। The entropy change in term of alpha beta and delta V is, बोल दो, डेरिवेशन करा दूं, चलो करा ही देता हूं मैं। Alpha beta and delta V is, देखो भाई डेरिवेशन ही देख लो, देखो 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 देखो, अल्फा बराबर हमें क्या मालूम है, अल्फा टाइम लगेगा पाँच मिनट, अल्फा बराबर माइनस प्लस का one by V del V upon में del T at constant P, beta बराबर वन बाई वी माइनस का डेल वी अपॉन में del P at constant T. और अल्फा बीटा सब में है डिवाइड में, तो मैं अल्फा बाई बीटा एक बार डिवाइड करके देख लेता हूँ। तो मैं अल्फा बाई बीटा को क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया, तो वन बाई वी से one by V cancel out हो गया। तो वैल्यू क्या आई, आगे ये माइनस था, ये माइनस आगे लगा हुआ है, ये वाली चीज क्या हुई, डेल वी अपॉन में del T at constant P. अभी नीचे डेल वी अपॉन में del P at constant T है, ऐसे उलट दो, उलट दोगे तो क्या हो जाएगा, डेल पी अपॉन में डेल वी कांस्टेंट टी, ये किसके बराबर आ गया भाई, अल्फा बाई बीटा के बराबर, अल्फा बाई बीटा के बराबर आ गया। अब ये वाली वैल्यू और ये वाली वैल्यू साइक्लिक रूल से निकलेगी, साइक्लिक रूल आपको यहाँ पे यूज करना पड़ेगा, इसलिए मैं कह रहा था थोड़ा सा बड़ा होगा, थोड़ा सा बड़ा होगा तो कोई बात नहीं है, ध्यान से देख लीजिए। साइक्लिक रूल में देखिए यहाँ पे आपके पास में क्या है, P V T, del P upon में del V constant T, del V upon में डेल टी कांस्टेंट पी और डेल टी अपॉन में del P constant V is equal to minus one होता है। और यहाँ पे देखिए भाई, del V del T constant P, del V del T constant P, del P del V constant T ना, del P del V constant T, ये वाली दोनों चीज यहीं रोक के उसको उधर लेके जाऊं मैं, तो ये मान लीजिए x बराबर, ये इन दोनों को मैंने x बोल दिया, लिखना पड़ेगा वैसे, माइनस वन अपॉन में क्या आ जाएगा, डेल टी अपॉन में डेल पी कांस्टेंट we, लिख सकता हूं ना, इतने बराबर ये लिख सकता हूं आराम से, बोल दो आराम से लिख सकता हूं। तो इसका मतलब क्या हो गया भाई, ये उल्टा होगा तो मैं क्या लिख सकता हूं, del P del V T del V upon में डेल टी कांस्टेंट पी बराबर माइनस का डेल पी अपॉन में डेल टी कांस्टेंट वॉल्यूम। देखो इस चीज को मैंने क्या कर दिया, उलट दिया है, तो del P by del T. तो यहां पे क्या दिख रहा है आपको, यहां पे ये वाली जो वैल्यू है और ये वाली वैल्यू है, इसके जगह पे मैं ये वाली वैल्यू पुटअप कर सकता हूं। तो ये वाली वैल्यू माइनस के साथ में ले आया और ये माइनस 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 प्लस हो गया, तो हमारे पास में क्या बचा, डेल पी अपॉन में del T at constant volume बराबर अल्फा बाई बीटा बचा। बोलो यार, इतनी बात आपको समझ में आ गई, इतनी बात आपको समझ में आ गई? तो ये वाली चीजें, तो ये कहानी तो हम मिटा सकते हैं। अब हमारा काम बस खत्म होने को है। तो अब ये जो देखो पी टी है यहाँ पे, अब आपको दे रखा है एंट्रोपी के टर्म में, तो जब एंट्रोपी की बात होगी तो इसको एक बार चेक करना पड़ेगा कि क्या ये मैक्सवेल से कुछ निकल कर आएगा क्या। आप मैक्सवेल जब बनाते हो तो आप कैसे लिखते हो भाई, देखो क्या लिखते हो, डेल एस अपॉन में डेल वी और कांस्टेंट टी बराबर डेल पी अपॉन में डेल टी और कांस्टेंट वी, ये लिखते हो ना। तो देखो डेल पी अपॉन में del T at constant V, del P upon में डेल टी कांस्टेंट वी, तो इसके जगह पे मैं ये वाली वैल्यू चिपका सकता हूँ, आराम से चिपका सकता हूँ। डेल एस अपॉन में डेल वी कांस्टेंट टी बराबर मेरे पास क्या हो गया भाई, अल्फा बीटा। बोलो तो इसको मैं रीअरेंज करके उधर ले आऊं तो मेरे पास क्या हो गया, del S is equal to alpha by beta गुणे डेल वी। बोलो ना यार। तो देखो यहाँ डेल्टा है, डेल है, कोई मतलब नहीं उससे, अल्फा बाई बीटा और डेल वी। तो पहला ऑप्शन आपका क्या है, मैच कर रहा है, पहला ऑप्शन देखो मैच कर रहा है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, पहला आंसर सही हो जाएगा। बोलो यार, ये बात समझ में आ गई? हम्म, चलें आगे। देखिए दस नंबर का सवाल। अब दस नंबर का सवाल में कह रहा है कि relation between alpha beta gamma and P के बीच में रिलेशन बताइए। गामा आ गया एक नया टर्म, गामा एक नया टर्म आ गया। तो गामा आपका क्या होता है लिख देता हूं, लिख लीजिएगा कॉपी में, one by P del P P V T, ये होता है आपका गामा। अल्फा भी यहीं लिख देता हूं, एक जगह लिख लीजिएगा, one by V del V upon में डेल टी कांस्टेंट, प्रेशर इसमें बाहर होता है, अगले वाले में बीटा के साथ में प्रेशर आ जाता है अंदर। तो ये तीनों के तीनों आप क्या करिएगा, एक जगह नोट डाउन करके लिख लीजिएगा, ठीक है। और वैसे आप लिखे भी होगे। डेल हमारा क्या हो जाएगा, V del P constant T, ठीक है भाई। तो यही पूछा हुआ है आपसे कि अल्फा बीटा गामा में रिलेशन बता दीजिए। बताइए भाई क्या होगा, बताएंगे। देखिए क्या होगा भाई, ना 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 बोलो। इसके दो तरीके हैं, दो तरीके, दो तरीके, एक नहीं दो है। बताओ, पी के साथ में रिलेशन बताना है आपको। देखो इसके लिए अगर आप चाहोगे तो गामा है, इसके लिए जो वैल्यू आ रही है वो वन बाई वी आ रही है, है ना। और यहाँ पे जो वैल्यू आएगी ये गामा की वैल्यू है, गामा की वैल्यू, और यहाँ पे यहाँ से लिखता हूँ, अल्फा की वैल्यू वन बाई टी, बीटा की वैल्यू वन बाई पी और गामा की वैल्यू वन बाई वी। ये है भाई। अभी ऑप्शन पे आप चाहो तो ऑप्शन पे रख रख के काट दो, अदरवाइज आप अल्फा बीटा गामा का गुणा भाग करके भी निकाल सकते हो। बोलो भाई, तो ये ऑप्शन से भी खेल सकते हो इसमें। तो क्या हो जाएगा, अगर अल्फा मतलब यहाँ पे अगर मैं इस डी ऑप्शन को लूँ तो अल्फा का मतलब क्या हो जाएगा वन बाई टी, बीटा का मतलब क्या हो जाएगा, इसको उठा लूँ, अल्फा बराबर क्या हो जाएगा one by T, left hand side में वन बाई टी है, बीटा हमारा क्या है वन बाई पी और गामा हमारा one by V into P. तो पी वी बराबर क्या हो जाएगा यहाँ पे, या पी वी बराबर क्या लिख सकता हूँ, पी वी बराबर आर टी, पी वी बराबर आर टी। तो आर टी का कोई मतलब ही नहीं है, तो ये आपका डी ऑप्शन तो है ही नहीं, है ना। अब ऑप्शन नंबर सी पे आइए, अल्फा बीटा गामा का ऑप्शन नंबर सी पे आइए, कुछ गड़बड़ नहीं है ना। ये सवाल आप देखिएगा एक बार, मैंने इसको दे ही दिया है, अल्फा की बीटा की गामा की वैल्यू निकाल के दे दिया है। आप चाहोगे तो अल्फा बीटा की वैल्यू ये वाली, ये फॉर्मूला, ये फॉर्मूला और ये फॉर्मूला, फॉर्मूला रख दीजिएगा और काट दीजिएगा, या फिर ये वैल्यू, ये वैल्यू, ये वैल्यू उठा के रख दीजिएगा और काट दीजिएगा, दोनों तरीके से। वैसे अगर आप वैल्यू पुटअप कर दोगे तो आसान हो जाएगा आपका, आना चाहिए ना। वन बाई टी, बीटा की वैल्यू है वन बाई पी और गामा की वैल्यू है one by V into P, P से पी गया, या P V equal to R T. इसको चेक करिएगा भाई, ठीक है, नहीं होगा तो मैं अगले वाले में बता दूंगा, ठीक है। तो इसमें आपके जितने भी सवाल थे अल्फा बीटा गामा और साइक्लिक वाले, वो सारे के सारे सवाल इसमें हो गए हैं। अब अगला जो आएगा वो आएगा स्टेट फंक्शन से रिलेटेड। आपको मैं ऐसे ही लेके चलूँगा। अब स्टेट फंक्शन बता दूंगा, मुझे इंटेंसिव और एक्सटेंसिव के भी दो चार पांच एग्जांपल करवा दूंगा। आपके एग्जाम में कभी-कभी पूछ देता है कि ये कौन सा फंक्शन है या फिर ये प्रॉपर्टीज़ है, कौन से इसमें से प्रॉपर्टी जो एक्सटेंसिव है इंटेंसिव है, इसकी बात कर ले, ठीक है भाई। तो ये वाली बातें हो जाएंगी। फिर उसके बाद में हम लोग हीट कैपेसिटी को समझेंगे, सीपीसीवी का रिलेशन और हीट कैपेसिटी के दो तीन डीपीपी करेंगे, उसमें अच्छे अच्छे सवाल आते हैं, न्यूमेरिकल भी वहाँ से अच्छा अच्छा आता है। हीट कैपेसिटी कवर कर लेंगे। उसके बाद में हम लोग हीट के बाद में वर्क डन पे आ जाएंगे। तो जितने भी आपके प्रोसेस है, सारे प्रोसेस के वर्क डन से रिलेटेड जो भी सवाल बन सकता है उसको देखेंगे। कुछ सवाल हमारे ग्राफ से रिलेटेड भी आते हैं, आपको दे देगा ग्राफ दे देगा और कह देगा कि भाई बता दो कि क्या होगा, ठीक है। तो उस पर्टिकुलर ग्राफ से रिलेटेड सवाल आप कर लीजिएगा। और न्यूमेरिकल वाले जो क्वेश्चंस होंगे फार्मूला बेस होगा, तो एक बार आप लोग थ्योरी जाके देखिएगा, वो हो जाएगा। फिर आपको जैसे वर्क डन कंप्लीट होगा तुरंत आप लोगों का जूल थॉम्सन शुरू हो जाता है। तो जूल थॉम्सन का क्वेश्चन पूछा गया है, तो जूल थॉम्सन से चार पांच सवाल से ज़्यादा आपको नहीं मिलेगा, तो उसमें कवर कर लेंगे। तो first law of the thermodynamics आपकी कंप्लीट हो जाएगी। सेकेंड में हम लोग शुरू ही करते हैं आपकी एंट्रोपी और कार्नट साइकिल से। तो जितना भी एंट्रोपी से रिलेटेड जो भी सवाल बन सकता है बनाएंगे, और उसके बाद में आपका इंपॉर्टेंट पोर्शन होगा कार्नट साइकिल और उसकी इफिशियंसी वगैरह, तो उसको कंप्लीट कर लेंगे। और उसी में third law of the thermodynamics भी जोड़ जाड़ के कंप्लीट कर लेंगे। तो आपका ये लगभग लगभग मुझे ऐसा लग रहा है कि दस पंद्रह पंद्रह डीपीपी तो जाएगा ही जाएगा, ठीक है भाई। तो चलें, तो इसका कमेंट आप लोग करिएगा, ठीक है, कमेंट करिएगा, नहीं तो मैं इसको अगले क्लास में बता दूंगा। और आज के जो सवाल थे सारे के सारे सवाल बहुत अच्छे थे और प्रीवियस ईयर में कहीं ना कहीं आए हुए हैं, ठीक है भाई लोग। तो चलो मिलते हैं अगले लेक्चर में डीपीपी नंबर चार के साथ। Thank you so much, thank you, thank you so much.